So hello friends, welcome back to Apna College. तो आज जो हम क्वेश्चन देखने वाले हैं वो है minimum jumps to reach end. ये काफ़ी इजी और सिंपल क्वेश्चन है, बट काफ़ी टाइम पूछ लिया जाता है, तो इसीलिए अब हम करेंगे आज ये वाला क्वेश्चन। आज हम इसे डीपी से देखेंगे, ग्रीडी से भी कर सकते हैं, ग्रीडी का सोल्यूशन थोड़ा एफिशिएंट होगा इससे, बट आज हम डीपी वाला देखेंगे कि डीपी से कैसे सॉल्व करेंगे एंड ताकि हमारी डीपी की जो स्टेट्स है और डीपी के इंट्यूशंस वगैरह वो हमें अच्छे से आ जाए। तो डीपी से हम एन स्क्वायर सोल्यूशन देखेंगे, ग्रीडी से ओ एन पॉसिबल है बट वो आज नहीं देखेंगे हम, तो नीचे कमेंट मत करना कि ओ एन में पॉसिबल है। हाँ मुझे पता है ओ एन में पॉसिबल है, बट आज हम ओ एन स्क्वायर वाला सोल्यूशन देख रहे होंगे। तो हमें क्या गिवन है, एक इंटीजर एरे गिवन है जिसमें हर एलिमेंट ये रिप्रेजेंट करता है कि आप मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टेप्स उससे आगे कितना ले सकते हो, ठीक है। एंड आपको बताना है कि आप एरे का लास्ट एलिमेंट रीच कर सकते हो या नहीं, एंड अगर कर सकते हो तो मिनिमम नंबर ऑफ जंप्स में बताना है कितनी मिनिमम नंबर ऑफ जंप्स में आप वो एरे का लास्ट एलिमेंट पे पहुंच सकते हो। एंड अगर एलिमेंट जीरो हुआ जैसे, तो जीरो कदम आप आगे ले सकते हो, मतलब वहाँ से तो कहीं आप जा ही नहीं सकते, वो एक डेड एंड आ गया, ठीक है। तो एक बार एक सैम्पल टेस्ट केस देखते हैं ताकि हमें उससे थोड़ा क्वेश्चन का बेटर आइडिया लगे। तो, तो जो एरे गिवन है क्वेश्चन में वो है one three five eight nine two six seven six eight nine. तो यहाँ पे आप थ्री मूव्स में वन से एन पे पहुँच सकते हो। कैसे? कि आप पहले वन से थ्री पे जाओगे, थ्री से आप यहाँ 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 जा सकते हो। तो आप मान लो यहाँ चले गए एंड फिर यहाँ से आप सीधा एंड पे पहुँच गए, यहाँ से या फिर आप यहाँ चले गए और यहाँ से एंड में पहुँच गए। तो पॉसिबिलिटीज़ तो बहुत सारी हैं। मिनिमम नंबर ऑफ मूव्स आपको लगेंगे थ्री पहुंचने में एंड तक। तो डीपी की स्टेट्स क्या होंगी? तो सबसे पहले तो डीपी की स्टेट्स के बारे में सोचना होता है। जब भी डीपी का क्वेश्चन आए तो डीपी की क्या स्टेट्स होंगी ये आपके दिमाग में आनी चाहिए। तो क्या स्टेट हो सकती है? अगर आप आईथ पोजीशन पे हो तो आईथ पोजीशन में कितनी मूव्स में आप एंड तक पहुंच सकते हो ये हो सकती है। या फिर आईथ पोजीशन पे हो, आईथ पोजीशन पे पहुंचने के लिए आपको मिनिमम नंबर ऑफ मूव्स कितनी लगेंगी ये रख सकते हैं। तो हम ये रखते हैं कि अगर हम आईथ पोजीशन पे हैं तो डी पी ऑफ आई ये रिप्रेजेंट करेगा कि आपको ज़ीरो से आईथ पोजीशन पे पहुंचने के लिए कितनी मूव्स लगी। तो हमें क्या करना है, बस jumps of n minus one यानी कि D P of n minus one चाहिए कि मतलब एन माइनस वन पोजीशन पे पहुंचने के लिए हमें मिनिमम कितनी मूव्स लगी। तो हमें अगर कैलकुलेट करना हो डी पी ऑफ आई या जम्प्स ऑफ आई क्या होगा, तो हम अगर हम एक नेस्टेड लूप चलाए जीरो से आई माइनस वन तक एंड हम देख ले कि जीरो से आई माइनस वन तक हमें आई एथ पोजीशन पे जंप करना है तो हमें कितनी मूव्स लगेंगी। तो अगर हम लूप लगाए जीरो से आई माइनस वन पे एंड हमें देखना है कि अगर हम जे एथ पोजीशन पे हैं एंड हमें I S position पे अगर हम रीच करना है, I S position पे कितनी मूव्स लगेंगी जो हमें जे एथ पोजीशन पे लगेगी प्लस वन, क्योंकि हम जे वाले पोजीशन से आई वाले पे जंप कर रहे होंगे। तो बस हमें यही करना है। तो ये कोड काफ़ी एल आई एस से सिमिलर सा होगा, लॉन्गेस्ट इंक्रीजिंग सब सीक्वेंस अगर आपने नहीं पढ़ा तो एक बार उसकी वीडियो देख लेना, बहुत उससे सिमिलर कोड होने वाला है ये। तो एक सूडो कोड देखते हैं इसका। तो जंप्स ऑफ जीरो क्या होगा, जीरो ही होगा। तो अगर आप स्टार्टिंग पे हो तो स्टार्टिंग पे आपको रीच करने के लिए तो जीरो मूव्स लगेंगे क्योंकि आप जीरो से स्टार्ट करोगे। उसके बाद हमें क्या करना है, I equal to one से आई लेस देन एन तक हम आइटरेट करेंगे एंड जे वाला जो लूप होगा वो जीरो से आई माइनस वन के बीच में चल रहा होगा। अगर तो अब आप जे वाली पोजीशन पे आई पे जा सकते हो तो यहाँ पे आपको क्या करना है, jumps of I equal to minimum of jumps of I comma jumps of J plus one. तो यानी कि जितनी जंप जे पे लगी उससे प्लस वन बस करना है आपको। यहाँ पे ब्रेक लिखो या ना लिखो उससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा आंसर में, चाहे आप हटा भी सकते हो, बट जो पहला ही एलिमेंट होगा वही सबसे स्मॉलेस्ट होगा। तो अब एक बार ड्राई रन करके देखते हैं इसको। तो हमें यहाँ पे ये एरे गिवन है, तो ज़ीरो पे क्या होगा आंसर, ज़ीरो ही होगा। अब थ्री पे क्या होगा आंसर, वन, क्योंकि वन थ्री। अब सिमिलरली फाइव पे क्या होगा, फाइव पे आप वन या थ्री से यहाँ पे थ्री से आ सकते हो फाइव पे, तो इसका आंसर होगा टू। सिमिलरली एट के लिए क्या होगा, एट के लिए जब आप यहाँ से देखोगे ये नहीं आ सकते, यहाँ पे आ सकते हो, बट यहाँ फाइव से आओगे तो थ्री मूव्स लगेंगे, अगर थ्री से आओगे तो टू मूव्स लगेंगे। ऐसे नाइन के लिए भी थ्री से आ गए आप नाइन पे। सिमिलरली अब टू पे देखेंगे तो टू पे आप फाइव से सीधा यहाँ पे टू पे आ गए, तो यहाँ पे कितने मूव्स लगे, थ्री, क्योंकि फाइव के लिए टू मूव्स थे, टू प्लस वन, तो यानी कि थ्री मूव्स लग गए। सिमिलरली सिक्स सेवन सिक्स एट और नाइन के लिए भी यही चीज़ लगी। यहाँ से आप आ रहे होगे यहाँ फाइव, अगर फाइव से आओगे तो यहाँ से थ्री मूव्स लगेंगे, एट से भी आ सकते हो तो एट से आपको यहाँ पे थ्री मूव्स लगेंगे, फिर ऐसे नाइन से एट से जिससे भी आप रीच कर सकते हो फर्स्ट एलिमेंट से, तो वो उस एलिमेंट पे पहुँचने के लिए मूव्स प्लस वन, तो ये आई एथ एलिमेंट के लिए मूव्स आ जाएंगे। तो काफ़ी सिंपल सा ही था। एक बार इसको फटाफट से कोड भी कर लेते हैं, कोड भी काफ़ी सिंपल होने वाला है। तो कोड में मैंने सूडो कोड तो आपको बता ही दिया था, बस फटाफट से उसे कोड भी कर देते हैं। तो यहाँ पे पहले एरे इनपुट लिया एंड हमने अपनी जंप्स वाली एरे भी रेडी कर ली। यहाँ पे इनिशियली हम इन्फिनिटी से इनिशियलाइज कर देते हैं, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं constant infinity equal to one E nine. तो यहाँ पे हमने इन्फिनिटी से इनिशियलाइज कर ली अपनी एरे। अब अगर स्टार्टिंग ही ज़ीरो एलिमेंट हो गया, अगर स्टार्टिंग का एलिमेंट ही ज़ीरो एथ एलिमेंट हुआ तो, तो आप आगे कहीं जा ही नहीं सकते होगे। तो आप क्या करोगे, सी आउट इन्फिनिटी कर दोगे एंड रिटर्न कर दोगे। तो अगर स्टार्टिंग एलिमेंट ज़ीरो हुआ तो आप आगे जा ही नहीं पाए ना कहीं, तो आपने इन्फिनिटी सी आउट कर दिया। अब जंप्स ऑफ ज़ीरो तो ज़ीरो होगा। अब हमें क्या करना आगे, लूप लगाना, I is less than N I plus plus. अब जे क्या चलेगा, जे चलेगा आई, जे चलेगा ज़ीरो से लेकर आई माइनस वन तक। एंड अगर आप जे से रीच कर सकते हो, अगर आप जे से आईथ पोजीशन रीच कर सकते हो, अगर आईथ पोजीशन रीच करने के लिए क्या कंडीशन होती है, अगर जे से आपको आई पे रीच करना है तो तभी रीच कर पाओगे। अगर जे पे जो एलिमेंट है यानी कि जे पे एरे ऑफ जे है तो इतने स्टेप्स आप आगे जा सकते हो जे से, है ना। अगर जेथ पोजीशन पे हो तो आप एरे ऑफ जे स्टेप्स आगे जा सकते हो। एंड ये वाली जो टर्म है वो आई से लेस देन इक्वल टू ही होनी चाहिए। तो यहाँ पे जम्प्स ऑफ आई क्या हो जाएगा, jumps of I comma jumps of J plus one, है ना। एंड लास्ट में आपको क्या करना है, C out jumps of N minus one. तो एक बार इसे कंपाइल करके देखते हैं।
ओके, तो यहाँ पे क्या एरर आया हमारे पास? अच्छा, यहाँ पे रिटर्न कुछ करना होता है या तो रिटर्न ज़ीरो कर देते हैं। इंट मेन है क्योंकि इंट मेन में मतलब वो इंटीजर रिटर्न करेगा, अगर आपने खाली रिटर्न कर दिया तो वो नहीं चलेगा। तो टेस्ट केस डालते हैं। तो ये अगर हम टेस्ट केस डालें तो इस केस में आंसर हमारा था थ्री, जैसा कि अभी हमने देखा भी था, आंसर जो था हमारे पास थ्री था। इसकी ग्रीडी अप्रोच भी होती है। ग्रीडी में जब तक आप जा सकते हो आगे जाते रहते हैं और वो ओ एन में सॉल्व कर देता है। वो हम ग्रीडी वाले जब टॉपिक्स होंगे तो उसमें देखेंगे। यहाँ पे हमारे डीपी से कैसे अप्रोच करी, तो डीपी में कैसे हमने यहाँ पे स्टेट्स डिफाइन की एंड उसके अकॉर्डिंगली क्वेश्चन अपना सॉल्व किया। तो इस क्वेश्चन में हमें वो देखना था। काफ़ी एल I S से सिमिलर कोड था इसका। तो कैसे कुछ कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं एंड कैसे उसको आप जो एग्जिस्टिंग प्रॉब्लम्स होती हैं उसके थ्रू आप सॉल्व कर सकते हो, वो चीज़ देखनी यहाँ पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। स्टैंडर्ड प्रॉब्लम्स होती हैं तो जो आपको क्वेश्चन मिल रहा है उसको स्टैंडर्ड प्रॉब्लम्स में ही कुछ तरह फ्रेम करके कुछ वही टेक्निक्स यूज़ करके आप काफ़ी सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो एंड हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।